करो जो कि अबूए आज कर लोग अलुकि केंडे आपलोग उमिद करता हूं बहुत बढ़िया हो गय्स आज मैं आप लोग का डिमांड और कमेंट में लेके आज चुका हूँ राची के हीनु चौक आज मैं इस हीनु चौक से आपको लेके चलने वाला हूँ एयरपोर्ट जो की बिर्समुंडा एयरपोर्ट के नाम से जाना जाता है क्योंकि आप लोगों को डिमाड और कमेंट बहुत आरदा कि सकील वाय राची का एयरपोर्ट दिखलाई है तो आज मैं आज चुका हूँ आप लोगों को दिखलाने के लिए राची का फिलसा मुंड़ एयरपोर्ट तो वीडियों पनल है बिल्कुल वीडियो के इसके पने करें चैनल पहली बारे सब्सक्राइब जरूर करें ताकि ऐसा ही राची तहर अपडेट वीडियो आप लोगों को इस चैनल के पास करना जा रहा है चलीज धमाके तर ब्लोग करते हैं सब्सक्राइब आज में इस एयरपोर्ट से आप लोगो पूरा घुमाने वाला हूं और इस एयरपोर्ट के बहुत ही खास जानका रही आप लोगों को इस वीडियो का माति हमसे देने वाला है तो वीडियो बने रहे हैं वीडियो का लास्त तक जरूर देखें यह देख सकते हैं अभी हमें एयरपोर्ट जाने के लिए हिलो चौक से निकल चुके हैं और देख सकते हैं एयरपोर्ट जाने के दोरान रोड कितना खुबसूरत और कितना पढ़िया आपको देखने को मिल रहा होगा और आप लोगों के बता दो कि जारखंड और राची के खुबसूरती आपको दिवारों में देखने को ज्यादा से ज्यादा मिलने वाला है एयरपोर्ट तो विडियों बने रहे हैं आज में पूरे जानकारी देने वाला है इस वीडियो के मादम से जारखंड और सबसे खुश्यों और सबसे बड़ा एयरपोर्ट दिरसा मुन्दा एयरपोर्ट अब लोग लेकर चलते हैं इसके अंदर और अंदर दिखलाते हैं यहाँ पर कैसा यह एयरपोर्ट ते वीडियों बने रहे हैं विडियों को पूरा देखें अब हम लोग यहाँ से चलने वाले एयरपोर्ट के अंदर और यह देख सकते हैं यह है पूरा पार्किंग एरिया आप साथे देख सकते हैं कितना बड़ा यह पार्किंग एरिया है यहाँ पे आप टू विलर और फोर विलर पार्क कर सकते हैं और यहाँ पार्किंग सुलक ह है 30 और यह देख सकते हैं इलफ चार्जिंग सकते हैं यह यह कार पार्कश एक इतना बड़ा यहांप और सबी बड़ा यह गया अब देख सकते हैं विर्शा मुंडा एइरपोर्ट के पास आपको यह सबसे बड़ा यह मिलेगा है जो कि हमारे देश के हैं और यह देख सकते हैं यह है बिर्शा मुंडा बनाएगी हैं बहुत सारे बाहर से याधरी आते हैं तो सेलफी आते अराम से ले सकते हैं आज में इस वीडियो के मातियां से आप लोगो पूरा बिर्सा मुंड़ा एरपोर्ट दिखलाने वाला हुद वीडियों बने रहे हैं बिर्सा मुंड़ा एरपोर्ट के इतिहास के बारे में आप लोगो पता दो गैस कि जार्खन के राजधाने राची के विर्सा मुंड़ा एरपोर्ट देश का दूसरा स्थान मिला है यहां से उड़ान भरने वाले याद्रियों के अनुशा यह बेहतर स्विद्धा ए उपलद है यह सफ़क्ता जार्खन के लिए गर वाली बात है राजधानी राची सिथी भगवान बिर्सा मुंड़ा एरपोर्ट के देश में दूसरा स्थान मिला है यहां से हर दिन यात्रा करने वाले यात्रियों ने इसे बहतर बताया है गरहक संतुष्टी के मामले में विवान यात्रियों ने यह उपलद सिवायों को अच्छा बताते वे अच्छा नमबर दिये हैं यह सर्वे देश भर के एरपोर्ट पर कक्राए गए थे अब इसकी रिपोर्ट सामने आई है इस रिपोर्ट के अनुषार गरहक संतुष्टी के पैमाने पर यह एरपोर्ट देश का दूसरा अस्थान रखता है विवी हाली में जारी एक रिपोर्ट के अनुषार भगवान बिरसभ मुल्ण एरपोर्ट को 4.97 अंक मिला है वही राउंड वन में इस एरपोर्ट को 4.84 अंक दिया गया था एरपोर्ट पर बंद के इस पर गर्ब जताते हैं कहां कि लगतार यहां पर यादरी सुईदा बढ़ाए जा रही है या उपलद सुईदाओं को सिवाओं से यादरी काफी खुस है एरपोर्ट पर साफ सपाई आप सामने देख सकते हैं यहां पर आपको पार्किंग सुद्चा चेक इन टाइम पहले की तुल्ला में काफी बेतर कर दिया गया है आने वाले दिनों में यहां कई और सुदाएं विकार्शित की जाएगी इसे लगतार कवाज जारी है आप लोग कर बता दो गैस कि अभी इस समय हर दिन 28 विवान उडान भेरे जा रहे हैं बिरसा मुंड़ एरपोर्ट से इतना ही नहीं यहां से हर दिन 6500 यात्री यात्रा कर रहे हैं पहले की तुल्ला में यात्री की संक्या काफी जादा बढ़ चुकी है आप लोग बता दो गैस कि यह हवाई अड़ा भारत एकलाता है इसा हवाई अड़ा है जो कि सहरी छेतर से मात्र 6 किलमेटर दूरी में यह एरपोर्ट मिलता है और आप लोग बता दो यह राची के हीमी मुहले के समीत इस्तिती है और यह सहर के मुख्यस्थानों से लगबग 6 यह 7 किलमेटर के दूरी में आपको यह एरपोर्ट देखने को मिल जाएगा और यह देख सकते हैं यह एरपोर्ट के अंदर करना जार हम आप लोगों को दिखला रहे हैं काफी खुबसूरत और काफी बड़ा यह एरपोर्ट बना हुआ है यह एक दोवेश्टिक एरपोर्ट है और यहां से रोजाना हजारों हजार यातरी सफर करते हैं जैसा कि आप लोगों के बता दो बिर्सा मुंदा हवाई एड़ा राची छारखन में स्थित हैं और यह भारत का 27 सबसे वेस्ट हवाई एड़ा में आता है पहले के तुलना में यह जादा हर्याली और जादा खुरस्वत यह एरपोर्ट देखने को आप लोगों मिल रहा होगा इस वीडियो के मात्यम से मैं आप लोगों अभी तक सारे जनकारी दे चुक हूँ जितना मुझे पता है उम्मिद करता हूँ यह वीडियो आप लोगों काफी पसंद आ रहा होगा पसंद आ रहा होगा प्लीज वीडियो का लाइप और कमेंट सेहर्स जरूर किया करें विडियो आप लोग काफी पसंद आए विडियो पसंद आए विडियो के लाइक कीजिए कमेंट कीजिए चैनल पहली बार है तो सब्सक्राइब जरूर करें ताकि एज राजी तहर अपडेट वीडियो इस चैनल के मात्यम से आप लोगों मिलते रहें फिर मिलते आपसे कोई एक वीडियो तक तक लिए गुड़ बाई